Underground mud dog house. एक गाँव में राम और जानकी नाम के दंपति और गौतमी और कार्तिक नाम के बेटा और बेटी रहते थे। कार्तिक के पास टॉम नाम का एक पालतू कुत्ता रहता था। कार्तिक हमेशा उस कुत्ते के साथ खेलता रहता था। राम और जानकी एक बैग में सोना रखते थे। टॉम उस बैग को लेकर खेलते हुए कहीं फेंक देता है। अरे कार्तिक, यहाँ पर एक बैग रखा था, तुमने देखा है क्या? उसमें सोना था। पापा, मुझे नहीं मालूम।
अरे ऐसे कैसे नहीं मालूम? यहीं तो रखा था। हाँ, मैंने टॉम को उस बैग के साथ खेलते हुए देखा, लेकिन माँ मुझे नहीं मालूम था उसमें सोना है, इसीलिए मैंने ध्यान नहीं दिया।
कितनी बड़ी गलती हो गई। फिर से सोना खरीदने के लिए कितनी मेहनत करनी पड़ेगी। तुम और टॉम मेरी आँखों के सामने से चले जाओ। कार्तिक दुखी होकर घर से बाहर आकर एक पेड़ के नीचे बैठ जाता है। टॉम खेलते हुए एक सुरंग में अंडरग्राउंड में चला जाता है। फिर दिखाई नहीं देता। टॉम, टॉम, ये कहकर वो चिल्लाते हुए उसे ढूंढता रहता है। इतने में टॉम की आवाज़ अंडरग्राउंड से आती है। टॉम, तुम कहाँ हो? वो अंडरग्राउंड में जाता है। अंडरग्राउंड में एक छोटा सा हाउस बना हुआ था। वहाँ पर एक बूढ़ी औरत छोटे कुत्तों की देखभाल कर रही थी। आप कौन हो? मेरा टॉम मुझे वापस कर दो।
तुम्हें मेरी एक मदद करनी पड़ेगी, तब मैं तुम्हारे टॉम को और बहुत सारा सोना भी दूँगी।
क्या करना है?
मुझे थोड़े Puppies चाहिए।
Puppies? लेकिन क्यों?
मैं उनका पालन करूँगी।
क्यों इस अंडरग्राउंड में रह रहे हो? बाहर क्यों नहीं जाओगे?
मेरा नाम गौरी है। मैं कुत्तों से नफरत करती थी। कुछ साल पहले एक स्वामी जी के आश्रम में उनकी सेवा करती थी। उनके पास एक कुत्ता था जो उन्हें बहुत पसंद था। मैं कितना भी घर को साफ करती, लेकिन वो सारा गंदा कर देता था। और एक दिन।
गौरी, मैं तीर्थ यात्रा पर जा रहा हूँ। मेरे आने तक कुत्ते का बहुत ध्यान रखना।
ठीक है स्वामी जी।
ये कहकर वो चले गए।
इस तरह वो तीर्थ पर गए थे। मुझे लगा कि किसी तरह मुझे उस कुत्ते को आश्रम से भगा देना चाहिए, मैंने बहुत बारी कोशिश की, जितनी भी बार मैं उसे आश्रम से निकालती, वो शाम होने पर फिर से आश्रम को वापस आ जाता। इसीलिए मैंने चिढ़कर उस कुत्ते को आश्रम के नीचे एक सुरंग में बंदी बना दिया। कुछ दिनों के बाद स्वामी जी आश्रम को वापस आए।
गौरी, सब कुशल मंगल है ना?
सब कुशल मंगल स्वामी जी, आपकी यात्रा कैसी गई?
मेरी यात्रा सफल रही। हाँ, वो कुत्ता कहाँ है?
आपके जाने के बाद कुत्ते का कोई पता नहीं स्वामी जी। मैंने सोचा वो आपके साथ ही चला गया।
मेरे साथ क्यों आएगा? मैंने तुमसे कहा था ना कि उसकी देखभाल अच्छे से करना। वो गुस्सा होकर अपनी दिव्य दृष्टि से सब कुछ जान जाते हैं। नीच, एक बेजुबां पर तुमने इतनी हिंसा की। तुम्हारा शेष जीवन एक अंधेरी सुरंग में बीतेगा। यही मेरा श्राप है।
स्वामी जी, मुझे माफ कर दीजिए, मेरे पाप का परिहार बताइए।
तुम्हें कुत्ते की प्रजाति की ज़िंदगी भर सेवा करनी चाहिए, तभी तुम्हारी यौवन वापस आएगी।
उस पाप के परिहार में मैं कुत्तों की सेवा कर रही हूँ। प्लीज़ मेरी मदद करो।
ठीक है, मैं आपको थोड़े Puppies लाकर दूँगा।
ये सोना तुम्हारा उपहार है, ये लो।
कार्तिक बूढ़ी औरत को थोड़े Puppies लाकर देता है। वो बूढ़ी अपना सारा जीवन उन कुत्तों की सेवा करके अपने पाप का प्रायश्चित करती है। कार्तिक बूढ़ी औरत के दिए गए सोने से अपनी बहन की शादी करता है और अपने माँ बाप की प्यार से देखभाल करता है। ये कहानी हमें सिखाती है कि हमें जानवरों से प्रेम करना चाहिए, उनसे नफरत कभी नहीं करनी चाहिए। आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। और यदि आप ऐसी ही और भी kahaniya सुनना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया। मायावी भैंस। बरमपुर नामक गाँव में चमनलाल नाम का एक धनी रहता था। वो बेईमानी से व्यापार करके खूब पैसा कमाता था। कोई चोर उसके पैसे ना चुरा ले, इसलिए सारा पैसा कहीं छुपाने का प्रयत्न करता रहता था। चमनलाल को एक बढ़िया उपाय सूझता है। उसने भैंस के रूप में एक खिलौना विदेश में बनवाकर मंगवाया था। उस भैंस के पुतले को देखकर सभी लोग धोखा खा जाते थे, सोचते थे कि वो ज़िंदा भैंस है। इसलिए चमनलाल उसके पेट में पैसा और सोने को छुपाकर आराम से सो जाता था।
लेकिन उसके पड़ोस में वासु नाम का एक व्यक्ति था। वो इस बात पर विश्वास नहीं करता था। चमनलाल सर, आप कभी भी भैंसों का पालन नहीं करते हैं, अब क्यों भैंस को घर पर रख रहे हैं? अरे कुछ नहीं वासु, मुझे भैंसों को पालना बहुत पसंद है। सेहत के लिए भैंस का दूध अच्छा होता है, इसलिए इसे लेकर आया हूँ। फिर इसको चारा पानी कौन डाल रहा है और गोबर कौन साफ कर रहा है? मैं प्रातःकाल ही इसको चारा डालकर दूध निकाल रहा हूँ। उस वक्त तुम नींद में रहते हो, इसलिए शायद तुमने कभी देखा नहीं है। मैंने आपको दूध निकालते हुए कभी नहीं देखा। अगर आपके पास भैंस का स्वच्छ दूध है तो फिर आपके घर वो पैकेट वाला दूध वाला क्यों आ रहा है? अरे भैंस का दूध घर वालों के लिए है और पैकेट के दूध से घर आए मेहमानों को चाय कॉफी देने के लिए इस्तेमाल करते हैं हम। अब तुम क्यों इतनी पूछताछ कर रहे हो? ये कहकर चमनलाल घर के अंदर चला जाता है। लेकिन वासु को उसकी भैंस पर शक होता है, कहीं वो यकीन न बन जाए, इसीलिए प्रातःकाल उठकर भैंस को चारा खिलाने और दूध निकालने का नाटक शुरू कर देता है। ये सब कुछ देखकर वासु भैंस को असली समझने लगता है, लेकिन रात के समय घर के अंदर ले जाते हुए वो उस भैंस को देख लेता है। अरे सर, भैंस को अंदर क्यों ले जा रहे हो? कल रात को मैंने भैंस को आपके बेडरूम में देखा था। आप बदबू में कैसे रह रहे हैं? क्यों बार बार इतनी पूछताछ कर रहे हो? मेरी भैंस मेरी मर्जी, कुछ भी करूं, घर के अंदर रखूं या बेडरूम में, तुम्हें क्या? माइंड योर लिमिट्स. पड़ोस में ताक झांक करना छोड़ दो और अपने घर पर ध्यान दो। ये कहकर वो चिड़चिड़ा होकर घर के अंदर चला जाता है। ये सब देखकर वासु का शक और भी बढ़ जाता है। अगले दिन घर के बाहर अपनी कार में ना जाकर उस नकली भैंस पर सवार होकर वो जाता है। ये सब देखकर सब लोग कहते हैं कि इसके पास पैसा तो है ही और अब शायद ये पागल हो गया है, ऐसा सोचने लगते हैं। ये सब कुछ देखकर वासु कहता है, अरे ये क्या, देखने में तो भैंस जैसी ही दिख रही है, लेकिन इसको चारा भी खिला रहा है और दूध भी निकाल रहा है। अब, अब कुछ तो गड़बड़ है, ये रहस्य तो मालूम करना पड़ेगा। ऐसे सोचकर वासु हर दिन उसको देखता रहता है। प्रातःकाल उठकर चमन के द्वारा किए गए सारे कार्य वो देखता रहता है। भैंस को चारा डालने पर भी वो खा नहीं रही है, दूध नहीं आ रहा है और गोबर भी नहीं दे रही है। ये क्या है कह के सोचते हुए एक दिन रात के समय चुपके से उस नकली भैंस के पास जाकर देखता है। एक डंडा लेकर उसकी पीठ पर मारने लगता है, फिर भी वो हिलती नहीं। तब वो समझ जाता है कि ये नकली भैंस है।
तब वासु उस नकली भैंस को अपने घर लेकर जाता है और उसकी जगह पर असली जीवित भैंस को लाकर बांध देता है। फिर अगले दिन चमनलाल जब सुबह उठकर भैंस को चारा डालने और दूध निकालने का नाटक करने आता है तो असली भैंस को देखकर चौंक जाता है। अरे, ये मेरी भैंस नहीं है, ये तो सचमुच की भैंस है। इसका मतलब ये है कि किसी ने मेरी नकली भैंस को चुराकर अपनी असली भैंस को यहाँ बांध दिया है। हे भगवान, अब मैं क्या करूं? मेरा सारा पैसा और सोना चला गया। इस बात की कंप्लेंट भी पुलिस में नहीं कर सकता। अगर कंप्लेंट करूंगा तो उल्टा मुझ पर ही पुलिस पूछताछ करेगी। इतना पैसा और सोना कहाँ से आया? अब मैं क्या करूं भगवान, मैं तो लुट गया, अब मैं क्या करूं? ये कहकर अपने मन में सोचता रहता है। इतने में वासु वहां आता है। क्या हुआ सर, आपका मुंह क्यों लटका हुआ है? अरे, आपकी भैंस तो बहुत चमक रही है और दूध भी अच्छे से दे रही है। मुझे एक लीटर दूध दे सकते हो? मैं उसके पैसे दे दूंगा। हाँ, और एक बात, आज आपकी भैंस ने गोबर भी बहुत ज्यादा दिया है। इतने दिन क्या हुआ था? उसकी तबीयत खराब थी क्या? शायद इसलिए नहीं दे रही थी। आ, कल आप भैंस के ऊपर सवार होकर जा रहे थे तो आपको देखकर ऐसा लग रहा था कि जैसे अब यम धर्मराज आ रहे हों और बहुत खूबसूरत लग रहे थे आप। अभी जाने भी दो यार, मेरा मूड ठीक नहीं है। क्या हुआ सर, आपकी तबीयत ठीक नहीं है क्या? कुछ भी नहीं यार, इतना पैसा कमाया है लेकिन एक दिन भी मन को शांति नहीं मिली। पैसा ज्यादा होने पर ऐसा ही होता है सर, इसीलिए थोड़ा दान भी करते रहना चाहिए। अपने देश में तीन वक्त की रोटी नहीं मिलने वाले बहुत सारे लोग हैं और बहुत सारे गरीब किसान भी हैं। उन लोगों की सहायता करने से दिल को शांति मिलती है। पैसों का क्या है, आज हैं कल नहीं, अपना यश हमेशा रहता है। हाँ वासु, तुमने तो मेरी आंखें खोल दी। आज से मैं तुम जैसा कहोगे वैसा ही करूंगा। जिसके पास भैंस नहीं है उनको भैंस दूंगा। वे लोग दूध बेचकर अपना जीवन यापन कर सकते हैं। कहते हुए चमनलाल अपने घर पर हुई चोरी को बताकर दुखी होता है। सर, आप दुखी मत होइए, आपकी भैंस को मैंने ही चुराया था। आपका पैसा और सोना सब सुरक्षित है। आप में ये बदलाव लाने के लिए ही मैंने ऐसा किया था, मुझे क्षमा कर दीजिए। ये कहकर वासु चमनलाल को वो नकली भैंस देकर असली भैंस को अपने घर लेकर चला जाता है। बढ़िया काम किया तुमने वासु, मुझ में बदलाव लाने के लिए तुमने इतना अच्छा प्रयत्न किया। तुमने जैसा कहा है मैं वैसा ही करूंगा। इन पैसों से भैंसें खरीद कर गरीबों को दूंगा। तब मैं भी हैप्पी और तुम भी हैप्पी और सब लोग हैप्पी। ये कहकर चमनलाल अच्छे कार्य करने की शुरुआत करता है।
तो ये कहानी हमें यह सिखाती है कि हमें अपनी कमाई का कम से कम दसवां हिस्सा गरीबों में दान करना चाहिए और परमार्थ के कार्यों में लगाना चाहिए। आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और यदि आप ऐसी ही और भी कहानियां सुनना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।